हाई फ्रेंट्स वेलकम यूट्यूब चैनल होप यूट्यूब चैनल होप यूवाल डूइंग वेल दिसी ताशुतर श्कुमार यादव एड विलकम तू माई चैनल एकेवाई बायो टेक फ्रेंट्स आज हम इस वीडियो में बात करेंगे प्लांट डारेक्ट पीसियार इसे हैं या नहीं हुआ है उसी प्रकार आज हम बात करेंगे फायर प्रांट राक्ट के बारे में इस्ते हम क्या करेंगे डारेक्ट हम लेंगे लेते हैं वो हम लीफ से पीसियार लगाएंगे नो निटेना इसलेशन बहुत ही रैइपिड प्रसेस है PCR की cycle भी कम लगती है और आपका बहुत जल्दी ही आपको result मिल जाता है तो मैं यह देखिए यह मेरे हाथ में है यह fire plant direct PCR kit है इसमें आप kit में यह देख सकते हैं यह thermo facial scientific का यह kit है और इसका जो main component है मैं इसको आपको खोल की दिखाऊंगा इसमें क्या क्या हमें आता है इसमें ह बॉफर है यह दो डाइलूशन बॉफर है और इसके साथ हमें एक कंट्रोल प्राइमर मिलता है प्लस हमें 5 बॉफर मिलते हैं इलांग बीथ डिन टीपी यह फाइव बॉफर मिलते हैं इलांग बीडिन टीपी वने मिलका और हमारा जो main component है वो fire हाट इस्टार्ट टू टैक ग्रिक डियरनने पलिमय यह सबसे main component है अवह सारे component की अलग अलग हम बात कर लेते हैं ठीक है और कि है पहले हम बात करते हैं इस बॉफर की ठीक है यह जो बॉफर है हमारे यह फाईव एंल आता है वाइल हैं वंबॉयल मेरे मं फाइव एम आंग है आता है यहाश् hundred वन वायल में यह 5 ml होता है इसके साथ हमें दो वायल मिलती है यह बफर की खासियत क्या है इसमें हम थोड़ा सा इसको हम 20 माइक डूटर लेंगे PCR टूब में डालेंगे और 2 mm का हम लीफ जो है तोड के इसमें डालेंगे और इसको करेंगे तो इस बफर का जो हमारा DNA है वो सेलवाल को ब्रेक करेगा और DNA को हमारा सलूशन में वो रिलीज कर देगा और इसको हम इस उस सलूशन को गाहिए वीक तक बहुत आराम से राख सकते हैं कोई प्राब्लम नहीं है और हमारे जो फाईब वाइले डीन टीपी मिलता है यह बफर इलांग बिद्धर डीन टीपी मिंस आप्टिमाइज बफर है और आप्टिमाइज इसमें डीन टीपी है और जो बफर है वह 1.5 mmMg शेल्टू है अब एक कंट्रोल प्राइमर इसके साथ आता है मैंस अगर आपको जस्ट फ़र्ट को चेक करना है तो यह यूनिवर्सल प्राइमर है किसी भी प्लांट में जिनों में सीड में आराम से करके आपको डिजल्ट आप चिक कर सकते हैं अब मेन कंपोनेंट की बात करते हैं जो हमारा है यह फायर हाट इस्टार टू डिन रे प्ालीमर प्लभ्य एससा डिजाइन किया गया है इसको बनाया गया है जिसमें डिने बैंडिंग दोमें होता है वो इसकी फ्रोसेसिवटी जो और यह फायर हाट इस्टार टू डिने पालीमरेज है था हाइली रजिस्टेंट तो मेनी PCR इनिविटर में जो प्रॉब्लम करते हैं इनिविटर लाइक सेकंडरी मेंटाबॉराइड लिपिरन प्रोटीन यह उन सबसे यह रजिस्टेंट है तो इसलिए आप डारेक्ट लीप स आप PCR बहुत ही इजली आप कर सकते हैं इस कंपोनेंट में आपको मिलता है वन वन फायर हाइस्टाइस टू डिने पालीमरेज एंड टू एक्स प्लांट PCR बफर एंड कंट्रोल प्राइमर एंड डिलूशन बफर यह मेन कंपोनेंट है और आपके साथ पूरा यह डिस्क्रि ऐरह को सब कुछ पर के निगाल के रुन टेपrop7 और अच्छी से इब्री कंपोनेंट को आपुय जेंटली और अच्छे से आपको मिंस करना है और पी 45 डैटाइड है और डारेक्ट यह क्या करना है जो डूप सब्सेंप्स आपको आपको यस इसमें मिल जायेगा आपको डारेक्ट में यह करना है 0.5 mm का हमें जो है कुछ लीफ है वह हमें लेना है अगर आप सेट से करते हैं यहशा ङूपल को बार बार यूज करना है डिफेरेंट डिफेरेंट प्रायमर के लिए तो आप डिलुशन प्रोटोकाल पे जाएए उसमें आपका तु एम्म जो है लीजे आप PCR है मारे पास इसमें आप बॉफर ले सकते हैं बॉफर लेने के बाद 2 mm लीफ डालिए और उसको 100 माइकुलिटर जो टीफ है उसको हलका हलका क्रस्ट करिए जो मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा क्रस्ट करने के बाद आप उससे 0.5 माइकुलिटर लीजे मास्टर मिक्स बनाई और PCR सेट अप कर दीजे PCR की कंडिशन भी है सारा कुछ मैं आपको दिखाता हूं और पहले हम चले करके दिखाते हैं आपको यह इसको हम क्रस्ट कैसे करते हैं यह हमने इसमें यह 10 माइकुलिटर की पाइपर था यह 10 पे सेट है और यह हमने यह PCR ट्यूब है अब इस PCR ट्यूब में हम पहले यह लेंगे 20 माइकुलिटर अब बफर यह हमने बफर इसमें 20 माइकुलिटर ले लिया यह कमपनी का यह पेटेंट बफर है जो हमारा जो सेलवाल को ब्रेक करेगा प्लांट को और डिन्य को यह बाहर डिलीज कर देगा तो डिन्य हमारा जो शलूशन में आ जाएगा और यह हमारे पास यह है राइस का लीफ लेए यह यह नियर बाउट थर्टी डेज ओल यिफ सेंपल है थोडा सा हम इसको 2.5 mm के लिए हम इसको तोड़ेंगे थोड़ा सा और इसमें डाल देंगे इसमें हम डाल देंगे इसको लीफ सेंपल हमारा इशी में है और डालने के बाद हम 100 ml की एक टिप लेंगे टिप लेके इसको हम स्वाथ वड़ा करस्ट करेंगे इसमें इसको आप जितना भी क्रस्ट करेंगे तो यह शलूशन जो है लाइट ग्रीनिस कलर में आ जाएगा इसको ऐसे ऐसे क्रस्ट करना है बहुत केरफुली करना है आपको कि करना है जिससे हमारा सलूशन बिल्कुल ग्रीन हो जाएगा यह आप जाए एक मिनिट तक आप करें यह थर्टी सेकेंड भी बहुत है करेंगे तो आप देखिए यह सलूशन जो है वह वह लाइट ग्रीन कलर हो गया है में भी कैमरे में अच्छे से नहीं दिख रहा होगा वड़ेब आप करेंगे तो आपको यह पिल्कुल लाइट जीन क्रस प्सक्राइब आपको यह थे खिराओ पिस्परेख करेंगे सिर्जण प्सक्राइब अधर फिल्कुल रसूच्ट के वारे में कैसा इसका विजल्ट आता है अगर आपको वीडियों अच्छा लगा हो तो प्लीज चनल को स्बस्प्राइब करईए वीडियों को लाइक करें स see you in the next video, thank you so much.